हेलो एवरीवन, सो गाइस आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि karur vysya का आप Dlite Account किस तरह से ओपन कर सकते हो अपने मोबाइल से और इंस्टेंट। तो इंस्टेंट आप अपना अकाउंट को यहाँ पे ओपन कर सकते हो। तो किस तरह से ओपन करना है, क्या इसका प्रोसेस है, पूरी स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो वीडियो को पूरी लास्ट तक देखते रहिएगा और चैनल पे पहली बार है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लेना, क्योंकि मैं हमेशा ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो अपने चैनल पर लाता रहता हूँ। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ यार एक लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर देना, ताकि ये नॉलेज जो है कि वो लोगों को भी मिल पाए। सो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है birju kumar, आप देख रहे हैं Tech Hindi with Birju. So let's start the video. तो सबसे पहले आपको जो है कि यहाँ पे karur vysya bank आपको जो है कि क्रोम ब्राउज़र को ओपन करके आपको गूगल में जो है कि सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद यहाँ पे आपको फर्स्ट में ही दिख जाएंगे karur vysya bank, आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये थोड़ा सा लोडिंग लेगा, चलिए मैं यहाँ पे वेट कर लेता हूँ इसे लोडिंग होने का। एंड उसके बाद यहाँ पे आप जो है कि karur vysya bank के ऑफिशियल वेबसाइट में आ जाओगे यहाँ पे। सो इसका जो लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ पे क्लिक करके आप डायरेक्टली इस वाले पेज पे आ सकते हो। अभी यहाँ पे आपको अकाउंट ओपन करने के लिए करना क्या होगा, यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिख रहा होगा। पहला यहाँ पे ओपन ऑनलाइन डीमेट अकाउंट और यहाँ पे नीचे में आपको दिख जाएंगे instant account opening with KVB। तो यहाँ पे आपको क्लिक here पे क्लिक करना है। चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये दूसरे पेज में रिडायरेक्ट हो जाएंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे आपको कुछ सेकंड आपको वेट करना है यहाँ पे। चलिए मैं यहाँ पे वेट कर लेता हूँ। एंड उसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। सो यहाँ पे आपको दिख जाएंगे अकाउंट कैटेगरी, तो यहाँ पे आपको क्लिक करके सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे आप जो भी अकाउंट ओपन कर रहे हो यहाँ पे, यहाँ पे ई rainbow S B account open कर रहे हो तो जिसमें आपको जो है कि F D, S B plus F D भी आपको यहाँ पे दिया जाता है। यदि आप Dlite सेलेक्ट करते हो तो यहाँ पे आपको एम ए बी यहाँ पे आपको वन थाउजेंड देखने को मिल जाते हैं। तो मैं यहाँ पे Dlite सेलेक्ट कर लेता हूँ। अभी यहाँ पे आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको प्रोसीड वाले आइकन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको I accept all term and condition, उसके बाद यहाँ पे आपको प्रोसीड वाले आइकन पे क्लिक करना है। अभी यहाँ पे आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक हो यहाँ पे इंटर करना है और यहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी, उसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करना है। चलिए पहले मैं इसे फटाफट यहाँ पे कंप्लीट कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पे अपना ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर इंटर कर दिया है। अभी यहाँ पे आपको नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही यहाँ पे आपने जो भी मोबाइल नंबर इंटर किया हो उस पे आपको ओटीपी कोड भेजा गया होगा। तो यहाँ पे आपको ओटीपी कोड को इंटर कर देना है। अगर आपको ओटीपी कोड नहीं मिलती तो यहाँ से आप रिसेंड ओटीपी पे क्लिक करके आप अपने ओटीपी कोड को दोबारा से मंगा सकते हो। तो मेरे मोबाइल नंबर पे ओटीपी कोड आ चुका है। चलिए मैं अपना ओटीपी कोड यहाँ पे इंटर कर लेता हूँ।
सो, मैंने यहाँ पे अपना ओटीपी कोड इंटर कर दिया है। अगर आपको ओटीपी कोड नहीं मिलती है तो यहाँ से आप रिसेंड ओटीपी पे क्लिक करके आप अपने ओटीपी कोड को दोबारा से मंगा सकते हो। और ये जो ओटीपी कोड है दो मिनट के लिए ही वैलिड है, तो दो मिनट से ज़्यादा हो जाएंगे तो एक्सपायर हो जाएंगे ये ओटीपी कोड, आपको फिर से मंगाना होगा। तो यहाँ पे ओटीपी कोड फिल करने के बाद I accept all term and condition, उसके बाद यहाँ पे आपको वेरीफाई पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये लोडिंग लेना स्टार्ट हो जाएंगे। अभी यहाँ पे आपको अपना Aadhaar and PAN resident status, यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर इंटर करना है, यहाँ पे पैन कार्ड का नंबर, यहाँ पे आपको फर्स्ट पे ही सिलेक्ट रहने देना है एंड यहाँ पे भी आपको सेकंड में ही सिलेक्ट रहने देना है एंड यहाँ पे आपको जो है कि फटाफट फिल करके आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना। चलिए पहले मैं यहाँ पे फिल कर लेता हूँ आधार और पैन नंबर। तो यहाँ पे मैंने जो है कि सारा डिटेल को फिल कर दिया है। अभी यहाँ पे आपको नीचे आना है और यहाँ पे आपको नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये लोडिंग लेना स्टार्ट हो जाएंगे। चलिए मैं यहाँ पे वेट कर लेता हूँ इसे लोडिंग होने का। एंड उसके बाद आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक हो उस पर आपको ओटीपी कोड भेजा गया होगा, जो कि यहाँ पे आपको इंटर करना होगा। और ये ओटीपी कोड जो है कि 10 मिनट के लिए वैलिड है। सो फाइनली मेरे मोबाइल नंबर पे ओटीपी कोड आ चुका है। चलिए मैं अपना ओटीपी कोड यहाँ पे इंटर कर लेता हूँ। सो फाइनली मैंने यहाँ पे अपना ओटीपी कोड को इंटर कर दिया है और 10 मिनट के लिए ही वैलिड है ये ये ओटीपी कोड। तो अगर आपको ये ओटीपी कोड नहीं मिलती तो ये टाइम ख़त्म होने के बाद यहाँ से आप इसे रिसेंड कर सकते हो, यानी कि दोबारा से मंगा सकते हो। एंड ओटीपी कोड फिल करने के बाद यहाँ पे आपको वेरीफाई वाले बटन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये फिर से लोडिंग लेना स्टार्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पे validating the OTP and fetching your demographic detail, तो यहाँ पे आपके आधार कार्ड में जो भी डिटेल है वो यहाँ पे फेचिंग किया जा रहा है। तो फेचिंग का मतलब ये है कि आपके आधार कार्ड से फ़ोटो, आपका नाम, आपका डेट ऑफ बर्थ, आपका आधार कार्ड जो भी है यहाँ पे वो जो है कि यहाँ पे ऑटोमेटिक ले लिया जाएगा आपके आधार कार्ड से ही। तो यहाँ पे आपको वेट कर लेना है इसे फेचिंग होने का। सो मैं यहाँ पे वेट कर लेता हूँ। तो इस पेज को आपको रिफ्रेश वगैरह नहीं करना है, हो सके यहाँ पे समय लग सकते हैं लेकिन रिफ्रेश नहीं करना है आपको। सो, उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो आपके आधार कार्ड से जो भी डिटेल है, आपका फ़ोटो, आपका नाम, आपका जेंडर, आपका डेट ऑफ बर्थ वगैरह ऑटोमेटिक ले लिया जाएगा। यहाँ पे आपका परमानेंट एड्रेस दिखाया जाएगा, यहाँ पे आपको अपना फादर नेम दिखाया जाएगा। अभी यहाँ पे आपका और आपका कम्युनिकेशन एड्रेस सेम है तो आपको येस पर टिक रहने देनी है। यदि आपका एड्रेस अलग है तो यहाँ पे आप नो पे क्लिक करके उस वाले एड्रेस को फिल कर सकते हो। तो फिलहाल मेरा यहाँ पे सेम नहीं है, मेरा अलग है, तो मैं यहाँ पे अपना एड्रेस फिल कर देता हूँ। यहाँ पे आपको जो है कि सिलेक्ट पिन, तो सिलेक्ट पिन यहाँ पे आपको जो है कि सेलेक्ट पिन जो कि यहाँ पे आपको सेलेक्ट करनी है और यहाँ पे इंटर भी करनी है। इसका मतलब मुझे पता नहीं, मैं आपको बाद में बताऊंगा। तो यहाँ पे आपको select the first three digit का पिन, यानी कि तीन डिजिट का पिन जो है कि यहाँ पे आपको फर्स्ट में जो है कि सेलेक्ट करनी है।
और यहाँ पे आपको इंटर लास्ट थ्री डिजिट का पिन, यानी कि टोटल जो है कि छः डिजिट का पिन यहाँ पे आपको इंटर करनी है। और ये पिन आपसे तभी मांगा जाएगा जब आप इसका मोबाइल बैंकिंग ऐप लॉगिन करोगे, तभी आपसे जो है कि ये पिन मांगा जाएगा, ये पिन। तो ये सिक्स डिजिट का पिन है, आपको इसे भूलना नहीं है, याद रखना है। चलिए मैं इसे पहले फटाफट कंप्लीट कर लेता हूँ। सो गाइज, तो मैंने यहाँ पे जो है कि अपना एड्रेस वगैरह फिल कर दिया है। अभी यहाँ पे आपको जो है कि सेलेक्ट पिन, तो एड्रेस फिल करने के बाद यहाँ पे आपको जो है कि पिन जो है कि यहाँ पे आपको दिख जाएंगे। तो यहाँ पे आपको जो है कि थ्री डिजिट का पिन जो है कि यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। ये आपका मोबाइल बैंकिंग का पिन है, तो यहाँ पे आपको याद रखना है थ्री डिजिट का आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है और थ्री डिजिट का आपको यहाँ पे खुद से जो है कि यहाँ पे आपको क्रिएट करना है। तो मैं यहाँ पे कोई भी पिन यहाँ पे इंटर कर देता हूँ थ्री डिजिट का। चलिए इंटर कर लेता हूँ। सो, तो मैंने यहाँ पे अपना पिन जो है कि मैंने इंटर कर दिया है। अभी यहाँ पे आपको इस वाले बॉक्स में टिक मार्क करनी है। यहाँ पे आपने जो भी पिन जो है कि इंटर किए हो या सिलेक्ट किए हो तो इसको आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है, स्क्रीनशॉट ज़रूर ले लेना है या फिर आपको कहीं नोट कर लेना है। एंड उसके बाद यहाँ पे आपको कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे thank you for the interest showing banking with K V B you may approach यहाँ पे our nearest branch for opening of the account with complete KYC document. तो यहाँ पे आपका जो अकाउंट है यहाँ पे सबमिट हो चुका है। बस यहाँ पे आपको जो है कि kyc के लिए जो है कि आपको ब्रांच में विजिट करना होगा। तो ब्रांच में विजिट करोगे आप तो यहाँ पे आपको जो है कि पैन कार्ड, आधार कार्ड और यहाँ पे आपको पासपोर्ट फ़ोटो लेके जाना है। वहाँ से आप जो है कि डायरेक्टली kyc को कंप्लीट करके आप जो है कि अपना अकाउंट नंबर इंस्टेंटली पा सकते हो और यहाँ से आप जो है कि इसका मोबाइल बैंकिंग लॉगिन भी कर सकते हो। तो ये पिन को आपको भूलना नहीं है, याद रखना है। इस तरह से आप इसका अकाउंट को ओपन कर सकते हो।
सो गाइस, जैसा कि मैंने आप लोगों को यहाँ पे जो है कि karur vysya का अकाउंट ओपनिंग का प्रोसेस बता दिया है, तो इस तरह से आप जो है कि यहाँ पे अपना अकाउंट को ओपन कर सकते हो। यहाँ पे आपको अकाउंट नंबर इंस्टेंट नहीं मिलेंगे, तो डॉक्यूमेंट सबमिट करने के लिए आपको एक बार ब्रांच में विजिट करना होगा। तो इस तरह से आप यहाँ पे अपना अकाउंट को ओपन कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको थोड़ी बहुत नॉलेज मिल गए होंगे। चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।